हेलो दोस्तों, आज फिर हम आठ नंबर के कान्हा जी का पोशाक एक नए डिज़ाइन के साथ लेकर आए हैं और एक नए कलर के साथ। देखिए, कलर ब्राउन में ब्लैक है, काफ़ी खूबसूरत देखने में लग रहा है। आइए इसे देखते हैं किस तरह से बना है। सबसे पहले तो देखिए ये इसका चोली हम इस तरह से तैयार किए हुए हैं, जिसमें अभी हम इस पर सिलाई नहीं किए हुए हैं, बाह में सिलाई नहीं किए, चोली इस तरह से तैयार किए हुए हैं। बाह यहाँ सिलना अभी इस वक्त बाकी है यहाँ पे, और इसमें डिज़ाइन हम कुछ इस तरह से डाले हुए हैं, जो काफ़ी अच्छा ये डिज़ाइन लग रहा है देखने में। देखिए यहाँ पे हम लाइट हटा चुके हैं, देखिए डिज़ाइन अब साफ नज़र आ रहा है। देख रही हैं आप इस तरह से ये डिज़ाइन काफ़ी खूबसूरत घेरे पर लग रहा है। चोली बना लेने के बाद हम ये डिज़ाइन शुरू किए हुए हैं। इसके बाद यहाँ पे हम चार लाइन उल्टा बुने हुए हैं इस जगह पे जो देख रही हैं, और यहाँ पे हम कुछ इस तरह से जाली बनाए हुए हैं दो लाइन का, और इसके बाद हम चार लाइन यहाँ पे, तीन लाइन यहाँ पे उल्टा बुने हैं ब्राउन कलर से, और एक लाइन हम ब्लैक कलर से यहाँ पे बुने हुए हैं। इसके बाद क्रोशिए से ये जो काम आप देख रही हैं ये हम क्रोशिए से किए हुए हैं। देखिए ये काम जो आप देख रही हैं ये हम क्रोशिए से किए हुए हैं, और डिज़ाइन आप देख रही हैं यहाँ पे तीन लाइन ब्राउन कलर से डाले हैं, यहाँ पे हम जाली डाले हुए हैं। फिर इस जगह पे हम चार लाइन यहाँ पे, हाँ चार लाइन, तीन लाइन यहाँ पे हम, चार लाइन यहाँ पे हम उल्टा डाले हुए हैं। इससे पहले हम इस तरह का डिज़ाइन डाले हुए हैं, देख रही हैं आप, लाइट में भी देख सकती हैं इसे आप, देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है ये। चलिए देखते हैं हम ये किस तरह से बनता है। हम आप लोगों को चोली बनाना इसके पहले येलो कलर का जो हम बनाए हुए हैं पोशाक, उस पर चोली बनाना हम बतला चुके हैं। तो यहाँ पे चोली आप लोग बना लें, उस वीडियो का हम लिंक डाल देंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे हम। चोली आप वहाँ से देखकर बना लें, सेम तरीके से चोली बना हुआ है और सिर्फ हम यहाँ पे घेरा आप लोगों को बतलाएंगे। चोली बना लेने के बाद जो घेरा बनाए हुए हैं वो घेरा हम आप लोगों को बतलाएंगे। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है। इसे हम यहाँ पे जैसा कि हम ब्लैक येलो कलर का जो स्वेटर में रखे हुए हैं, उस पोशाक में रखे हुए हैं, उसी तरह यहाँ भी सेम बनाए हुए हैं हम और डोरी डाले हुए हैं। तो चलिए इस पे हम सबसे पहले ये चोली बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। देखिए हम यहाँ पे चोली बनाकर कंप्लीट किए हुए हैं दस नंबर की सिलाई से। और एक चीज़ हम आप लोगों को बतला दें कि जब आप यहाँ पे कुछ दूर तक बुन लेंगी इसे, जैसे यहाँ तक हम बुन लिए हैं, यहाँ तक बुनने के बाद में हम सिलाई की चेंज कर देते हैं, नौ नंबर का सिलाई कर देते हैं। तो नौ नंबर का सिलाई करने से ये घेरा में सिकुड़न नहीं आएगा आपको।
अब देखिए, अब यहाँ पे हम चोली बनाकर इस तरह से कंप्लीट किए हुए हैं। यहाँ पे हम बाँह सिल चुके हैं और चोली में ये जो चीज़ आप देख रही हैं ब्लैक कलर से, ये हम क्रोशिया से डाले हुए हैं। जिस तरह से किनारे का घेरा डाले हुए हैं, उसी तरह यहाँ क्रोशिया से हम डाले हुए हैं। इस पर हम कुछ नहीं किए हैं, यहाँ पे ऊन को जोड़ लिए हैं। जोड़ने के बाद छः या पाँच आप डबल क्रोशिया बना लें और फिर एक दूसरे जगह पे तीन या चार रखते हुए उस जगह पे यहाँ पे आप बंद कर लें। फिर से आप यहीं से स्टार्ट कर लें, इसी जगह से स्टार्ट कर लें, पाँच या छः डबल क्रोशिया बुन लें, फिर इस स्थान पे बंद कर लें। बस इसी तरह से हम इस चोली का बाह का जो किनारी आप देख रही हैं ये बनाए हुए हैं। और इस पे जो आप देख रही हैं ये किनारे में ये नौ हम रखे हैं संख्या डबल क्रोशिया का, तो वो हम लास्ट में बतला देंगे आप लोगों को। तो देखिए यहाँ पे हम इस तरह से बनाकर डोरी डालने के लिए जो हम बतलाए हुए हैं आप लोगों को, वो चीज़ यहाँ पे बतलाए बनाए हुए हैं। अगर आप लोग डोरी नहीं डालेंगे तो ये कुछ उठा हुआ सा नहीं लगेगा। जैसे इसमें हम डोरी नहीं डाले और डायरेक्ट यहाँ पे हम बुनना शुरू कर दिए हैं, तो देखिए ये कुछ और खड़ा रहता तो ज़्यादा अच्छा लगता। इस चीज़ का ध्यान रखें। हालांकि दो लाइन से कोई अंतर नहीं पड़ता है, लेकिन फिर भी यहाँ पे आप अगर इस तरह से दो लाइन का ये आप दे देंगी तो आपका यहाँ पे डोरी डालने का भी हो जाएगा और ये पोशाक में सुंदरता भी आ जाएगा। अब जैसा कि हम पोशाक में बतला चुके हैं आप लोगों को कि इसे हम जस्ट डबल कर देते हैं, बुन कर यहाँ पे संख्या को हम बढ़ाते हैं और ठीक हम डबल कर देते हैं। तो पहला फंदा उतार लेंगे और देखिए इस तरह से हम फंदे को अपनी ओर करेंगे और इससे हम जाली बनाते हुए जाली बनाते हुए एक फंदे से दो फंदा बनाएंगे और एक लाइन इस तरह से बना लेंगे, उल्टा तरफ से पूरा उल्टा बना लेंगे। फिर जब हम सीधा तरफ आएंगे तो तीसरा लाइन भी हम इसी तरह से बुनेंगे, तीसरा लाइन भी हम जाली बनाएंगे। आप लोगों को हम बतला दें कि इसके लास्ट में देखिए इसका जो यहाँ पे घेरा का जो ये आप अगर देखेंगी इंच की सहायता से चौड़ाई कितना है, ये चीज़ ये चीज़ देखेंगे गोलाई कितना है इस पोशाक का, तो इंच से अगर आप नापेंगी तो ये चौवालीस इंच आता है और हमें बनाना है बयालीस इंच। तो ये राधा रानी के लिए है, अगर आप इसे चाहते हैं तो बयालीस भी कर सकते हैं। तो ये चौवालीस जो आप देख रही हैं ये 220 फंदों में आया है। 220 फंदा जब कंप्लीट हो गया हमारा और उसे हम बुनने के बाद लास्ट तक बुनते चले गए तो ये चौवालीस फंदा चौवालीस इंच यहाँ से यहाँ तक आया है। हम इस पे बनाएंगे 220 फंदा ना लेकर हम इस पे 200 फंदा रखेंगे, तो ये इससे कुछ छोटा होगा घेरा में जो कि कान्हा जी का बनेगा। तो चलिए इस तरह से हम चार लाइन यहाँ पे कंप्लीट कर लेते हैं और फिर इसके बाद हम गिन लेंगे कि फंदा बढ़कर कितना हुआ है और हमें कितना फंदा बढ़ाना है, इस चीज़ को भी हम गिन लेंगे। तो चलिए हम चार लाइन यहाँ बुनकर कंप्लीट कर लेते हैं। सबसे पहले तो इस तरह से देखिए इसे हम अभी यहाँ पे फंदे को बढ़ाते हुए चार यानी कि दो बार, दो लाइन सीधा तरफ़ से फंदे को बढ़ाएँ। पहला बार बढ़ाएँ, इसके बाद उल्टा तरफ़ से उल्टा बुने, फिर जब तीसरा सीधा लाइन में हम आए उस वक्त भी हम एक लाइन उसी तरह से बढ़ा लिए, उल्टा तरफ़ से पूरा उल्टा बुन लिए। यहाँ तक हम बतलाए हुए हैं, मैं जो पोशाक हम बताए हैं एक और आठ नंबर का, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, उसमें हम यहाँ तक बताए हुए हैं। यहाँ से बताने के बाद भी, बाद ही उस पर हम डिज़ाइन को शुरू किए हुए हैं। तो हम यहाँ भी उसी तरह से जितना दूर बताएँ वहाँ पे उतना दूर ही बना करके इसके बाद डिज़ाइन को शुरू कर रहे हैं। यहाँ पे दूसरा फंदा पूरा होने में अभी इस वक्त तैंतीस फंदा कम पड़ रहा है, तो हम कुछ दूर यहाँ बना लेने के बाद में तैंतीस फंदा यहाँ पे हम और बढ़ाएंगे। तो देखिए हम चलिए यहाँ डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बॉर्डर का ले लेंगे। अभी हम दस नंबर की सिलाई से बुन रहे हैं। बॉर्डर का आठ फंदा हम ले लेंगे उल्टा, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ फंदा बॉर्डर का हो गया। फंदे को नीचे की ओर करेंगे, जो आप ये बॉर्डर देख रही हैं दोनों तरफ रहेगा। तो इसके बाद हम एक फंदा सीधा बुनेंगे, ये सीधा हो गया। अब हम फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, एक, दो और ये रहा तीन। अब देखिए अब यहाँ पे चार फंदों का डिज़ाइन है जो हम यहाँ बनाने जा रहे हैं, ये चार फंदों का डिज़ाइन है। तो फंदे को नीचे की ओर करेंगे और यहाँ से हम ये दूसरा वाला फंदा, पहला छोड़कर, पहला फंदा छोड़कर दूसरा फंदा जो देख रही हैं आप, इस पे हम सिलाई को डालेंगे और एक फंदा बुन लेंगे। अब इसके बाद हम जो पहला फंदा है इसे, इस पे हम हुक को डालेंगे यानी सिलाई को डालेंगे और इसे सीधा बुनेंगे। अब दोनों फंदों को हम एक साथ गिरा देंगे। इसके बाद हम नीचे से फंदा लेंगे, ये सीधा नीचे की ओर कर लेंगे फंदे को। इसके बाद ये दूसरा नंबर का फंदा पे हुक को डालेंगे और एक इस तरह से सीधा बुन लेंगे। अब इसके बाद हम सीधा फंदा बुनेंगे, आगे का फंदा, आगे का फंदा बुन लेंगे। तो ये चार फंदों का डिज़ाइन है। देखिए हम यहाँ चार फंदा से डिज़ाइन बना चुके हैं। फिर से हम फंदे को अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन। फिर से हम इसी चीज़ को रिपीट करेंगे। देखिए फिर से हम इसी चीज़ को रिपीट करेंगे, फंदे को नीचे की ओर ले जाएंगे और ये जो दूसरा फंदा आप देख रही हैं इसे हम बनाएंगे।
इसे हम पहले बुनेंगे, इसके बाद आगे का फंदा इसके बाद बुनेंगे। अब दोनों फंदों को एक साथ गिरा देंगे। फिर हम नीचे से सेकंड फंदा को देखिए, दूसरा फंदा को हम नीचे की ओर से बुनेंगे, नीचे की ओर से बुनेंगे। इसके बाद आगे का फंदा को बुनेंगे हम। अब दोनों फंदों को गिरा देंगे। फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे। तो बस इसी चीज़ को हमें बुनते चले जाना है। तीन फंदा उल्टा बुनेंगे। इसके बाद हमें इसी चीज़ को बुनते चले जाना है। चार फंदों का डिज़ाइन हम बनाएंगे यहाँ पे। ये जो आप देख रही हैं ये चार फंदों का डिज़ाइन बनाएंगे, तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर चार फंदे का डिज़ाइन बनाएंगे। करते हुए इस लाइन को हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे और उल्टा तरफ से पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। देखिए हम ये पहला लाइन पे ही डिज़ाइन बुने हैं, डिज़ाइन बुनकर यहाँ कंप्लीट किए हैं। और ये इस तरफ जब हम आठ फंदा बॉर्डर का छोड़े तो इस तरफ भी आठ फंदा बॉर्डर का रखेंगे हम। तो उल्टा आठ फंदा बुनेंगे बॉर्डर का। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये तो नौ हो गया। तो हम एक फंदा जब हम आएंगे दूसरा लाइन बुनते हुए तो एक फंदा यहाँ पे हम सीधा कर लेंगे। अब देखिए उल्टा तरफ से हम पूरा उल्टा बुनेंगे। तो हमें बताना था कि दोनों तरफ में, दोनों साइड में हम आठ आठ फंदा बॉर्डर का रखेंगे, क्योंकि हमें आगे से इसे खुला रखना है, या आप आगे से इसे पहनाएं या पीछे से, ये एक साइड में पूरा खुला रहेगा। तो इस तरह से हम पूरा उल्टा तरफ से उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। और जब हम सीधा तरफ आएंगे तो देखिए अगर आपको डिज़ाइन, ये डिज़ाइन बनाना है, ये जो आप डिज़ाइन देख रही हैं, जो आप डिज़ाइन यहाँ पे देख रही हैं, ये तुरंत स्टार्ट हुआ है डिज़ाइन ये, यानी कि हम एक फंदा जो अभी बुन रहे हैं फिर हम उल्टा तरफ से उल्टा पूरा बुन लेंगे और जब हम सीधा तरफ आएंगे तो तुरंत फिर से हम उसी डिज़ाइन को रिपीट करेंगे, तो आपका ये डिज़ाइन बनकर कंप्लीट हो जाएगा। और अगर हम एक बीच करते हुए बुनेंगे तो देखिए हमारा ये डिज़ाइन कुछ इस तरह से आएगा। यहाँ जो देख रही हैं आप, यहाँ देख रही हैं, तो हम इसे अगर आपको बुनना है, इस टाइप का डिज़ाइन बुनना है तो आप एक उल्टा बुन लें। उल्टा बुनने के बाद यानी कि इस लाइन में उल्टा बुन लेने के बाद में सीधा तरफ से जब आएंगी तो इसी डिज़ाइन को रिपीट करती चली जाएं, इसी चीज़ को रिपीट करती चली जाएं। और अगर आप ये नहीं बुनना चाहती हैं तो चलिए हम फिर बताते हैं कैसे बनता है। तो देखिए हम यहाँ पे उल्टा तरफ से पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। कंप्लीट करने के बाद में आपको अगर डिज़ाइन, यहाँ पे हम दो तरह का डिज़ाइन बनाए हुए हैं जैसा कि हम अभी आप लोगों को बतलाएं। एक तो बिल्कुल दूसरा तरफ से, यानी कि जब हम ये उल्टा कंप्लीट कर लिया और जब तीसरा लाइन पे हम आएंगे तो उसी डिज़ाइन को फिर से हम रिपीट करते चले जाएंगे तो वो डिज़ाइन बनकर शुरू, बनकर तैयार होगा। यानी कि देखिए अभी हम उल्टा तरफ से सीधा तरफ से आ चुके हैं, तो फिर से हम जो अभी बुने यहाँ पे, जो हम बतलाएं बुनने के लिए, उसी चीज़ को अगर हम रिपीट करते जाएंगे तो आपका इस तरह का ये डिज़ाइन बुनकर आएगा। देखिए ये जो आप देख रही हैं ये सटा सटा बिल्कुल करीब करीब। और अगर आप इस पे एक लाइन बीच कर देंगी, यानी कि अभी हम यहाँ पे उल्टा में उल्टा और सीधा में सीधा बुन लेंगे, उसके बाद हम अगर इस डिज़ाइन को बनाएंगे तो देखिए ये इस तरह से बनकर आएगा। यहाँ पे हम दो फूल इस तरह से बनाए हुए हैं। तो हम यहाँ चूँकि कान्हा जी का बना रहे हैं तो हम इस तरह का फूल यहाँ पे बनाएंगे। तो इस तरह का फूल बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ये उल्टा तरफ से उल्टा और सीधा तरफ से सीधा बुनेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम बॉर्डर का आठ लाइन कंप्लीट करेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और एक आठ। फंदे को नीचे की ओर करेंगे, एक सीधा बुनेंगे, फंदे को अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन। अब देखिए अब चार फंदा यहाँ है। अगर हमें सटा सटा हुआ डिजाइन डालना है तो फिर से इस डिजाइन को हम रिपीट करेंगे, लेकिन हम यहाँ कान्हा जी का बना रहे हैं तो कुछ अंतर होना चाहिए ताकि हम पहचान सके कि ये कान्हा जी का है और वो राधा रानी का है। तो हम यहाँ पे डिजाइन में कुछ अंतर करेंगे, फंदे को नीचे की ओर करेंगे और चार लाइन सीधा, चार फंदा सीधा बुनेंगे, यानी चार फंदा सीधा, तीन फंदा उल्टा बुनते हुए हम इस लाइन को कंप्लीट करेंगे। सिर्फ लास्ट में हम बॉर्डर का आठ फंदा को बुनेंगे। तो चलिए ये लाइन कंप्लीट कर लेने के बाद उल्टा तरफ से हम पूरा उल्टा बुनकर इसे कंप्लीट करेंगे। और जब इस बार आएंगे, यानी कि ये तो कंप्लीट हो जाएगा हमारा, उल्टा तरफ से पूरा उल्टा कंप्लीट कर लेंगे। और जब इस बार फिर से सीधा तरफ हम आएंगे तो फिर से इसी डिजाइन को हम रिपीट करते चले जाएंगे, तो ये डिजाइन बनकर आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम एक लाइन यहाँ पे इस लाइन को कंप्लीट कर लेने के बाद उल्टा तरफ से पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेते हैं, फिर अगली लाइन में बतलाते हैं। तो देखिए एक लाइन सीधा बुन लेने के बाद हम उल्टा तरफ से पूरा उल्टा इसे कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद अब हम फिर से उसी डिजाइन को यहाँ पे शुरू करेंगे। तो पहला फंदा उतार लेंगे और आठ फंदा जो बॉर्डर का हम रखे हुए हैं उसे बुनेंगे। ये एक फंदा हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और एक आठ। इसके बाद फंदे को नीचे की ओर करेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। ये एक फंदा सीधा हमारा जाएगा लास्ट तक, जब तक डिजाइन बनेगा तब तक जाएगा। इसके बाद फंदे को ऊपर करेंगे, अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन। फिर से हम जो फर्स्ट बार जो हम शुरू में जो डिजाइन बताए हुए थे उसी डिजाइन को हम यहाँ रिपीट करेंगे। दूसरा फंदा लेंगे, ऊपर की ओर से इसे हम बुन लेंगे।
ये हो गया। इसके बाद पहला फंदा, इसके बाद नीचे की ओर ले जाकर बुनेंगे। फिर से हम नीचे की ओर से, देखिए नीचे की ओर से दूसरा फंदा पे इस तरह से देखिए यहाँ पे दूसरा फंदा पे हुक को डालेंगे और बुनेंगे। इसके बाद पहला फंदा बुनेंगे इस तरह से चार फंदा। फिर से हम इसी डिज़ाइन को रिपीट किए तो इसी चीज़ को हम रिपीट करते चले जाएंगे तो हमारा ये डिज़ाइन बनेगा। सिर्फ हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हम जब ये डिज़ाइन बुन लेंगे फिर उल्टा तरफ से उल्टा आएंगे बुनेंगे, फिर सीधा तरफ से हमें पूरा सीधा तीन उल्टा और चार सीधा, तीन उल्टा चार सीधा बुनना है। इसके बाद जब फिर उल्टा तरफ से बुन लेंगे, फिर जब हम सीधा तरफ आएंगे तो फिर इस डिज़ाइन को हमें बनाना है। इस चीज़ को ध्यान में रखिए अगर आपको ये डिज़ाइन बनाना है तो। और अगर आप चाहती हैं कि दूसरा सीधा तरफ से हम आएँ और तुरंत इसी डिज़ाइन को शुरू कर दें तो फिर आप कर सकती हैं। वो ज़्यादा देखने में दोनों सुंदर लगता है, वो ज़्यादा गप्स लगता है और ये थोड़ा दूरी पर डिज़ाइन लगता है, थोड़ा दूरी इस पे बन जाता है, तो दोनों देखने में अच्छा लगता है। जिसे आप बनाना चाहती हैं, हम यहाँ पे राधा रानी में वो डिज़ाइन बनाए हुए हैं और कान्हा जी में हम थोड़ा दूरी डालते हुए ये डिज़ाइन को बनाएंगे। तो देखिए अब ये डिज़ाइन हमें कितना दूर तक बनाना है, इसी चीज़ को हमें रिपीट करते चले जाना है। तो कितना दूर तक हमें बनाना है, हम देखिए यहाँ से हम फंदे को बढ़ाना शुरू किए हुए थे, तो हम बढ़ाएंगे। अभी हमारे पास तैंतीस फंदा हमें और यहाँ पे बढ़ाना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से लेकर यहाँ तक बनाएंगे। तो देखिए इसके लिए हम सबसे पहले इसे नापेंगे कितना इंच हमें ये बनाकर तैयार करना है फंदे को बढ़ाने से पहले। यहाँ से नापेंगे हम, तो हम तीन इंच तक बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तीन इंच बना लेंगे जब इसे हम इसे तीन इंच बना लेंगे तो फिर हम फंदे को बढ़ाएंगे, क्योंकि हमारे पास अभी तैंतीस फंदा कम पड़ रहा है। अगर हम नहीं बढ़ाएंगे तो बयालीस इंच का जो ये घेरा है वो घेरा कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो तीन इंच चलिए बना लेते हैं, फिर हम आगे बतलाएंगे।
इस तरह से देखिए यहाँ से यहाँ तक तीन इंच बना लेने के बाद में अब हम ये जो आप देख रही हैं उल्टा जो यहाँ पे है, तीन फंदा जो उल्टा हम बुने हुए हैं, इसमें से बीच का फंदा में से यहाँ पे तीन फंदा हम बुन चुके हैं। तो ये रहा एक फंदा खोल दिए, देखिए दो फंदा यहाँ उल्टा बुने हुए हैं। तो ये जो दूसरा फंदा है इससे हम फंदे को इस तरह से एक फंदा बढ़ाएंगे। देखिए यहाँ पे ये एक हो गया, फंदे को नीचे करेंगे और एक फंदा नीचे से बना लेंगे, तो हो गया यहाँ दो, एक फंदा से दो बन गया। फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे और एक फंदा बनाएंगे तो हो गया चार फंदा। फिर फंदे को नीचे की ओर करेंगे और ये चार फंदा सीधा बुनेंगे, क्योंकि अभी हमारा यहाँ डिजाइन बनकर ख़त्म हुआ है। एक लाइन हमें चार फंदा सीधा बुनना है। फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे और फिर से एक फंदा बुनेंगे और दूसरे फंदे से एक का दो करेंगे, फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। इस तरह से जितना भी यहाँ पे हम बनाए हुए हैं, ये फूल बनाए हुए हैं, एक दो तीन चार जितना भी बनाए हुए हैं, तो बीच में जो तीन फंदा उल्टा है वो बीच का फंदा से एक एक फंदा हम बढ़ाते चले जाएंगे। तो उसके बाद हम देखेंगे हमारे पास कितना फंदा बढ़ गया। जितना भी फंदा बढ़ा, हमें तैंतीस फंदा बढ़ा बढ़ाना है, जितना भी फंदा बढ़ गया है उतना फंदा गिन कर रख लेंगे और जो बचा हुआ फंदा रहेगा जितना हम नहीं बढ़ा पाए पा रहे हैं उसे हम लास्ट में बढ़ाएंगे। ये जो उल्टा हम बुनते हैं उस वक्त हम इसे बढ़ा लेंगे। तो चलिए इसे हम बना लेते हैं और बनाने के बाद इसे हम कितना इंच तक बनाएंगे, जैसे एक फंदा एक लाइन में बढ़ा लेंगे उसके बाद हम कितना इंच तक बनाएंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक एक इंच रखिए, एक इंच छोड़कर, यानी टोटल हमें सात इंच इसका लंबाई बुनना है। तो हम यहाँ से लेके यहाँ तक डेढ़ इंच के लगभग छोड़ देंगे और बाकी हम ये फूल बनाकर कंप्लीट कर लेंगे, या एक इंच आप छोड़ दें और फूल बनाकर कंप्लीट कर लें।
अब देखिए यहाँ से यहाँ तक हम इस पर पाँच इंच बना चुके हैं। पाँच इंच, पाँच पौने पाँच इंच के लगभग आप बना लीजिए इसका लंबाई। यहाँ तक इसे हम देखिए बनाकर कंप्लीट किए हुए हैं। अब इस पे हम ये चीज़ बनाएंगे, यानी कि दोनों तरफ से सिर्फ उल्टा उल्टा हमें बुनना है। यहाँ पे एक दो तीन चार, चार लाइन दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुनना है। तो हम अभी जब इसे बनाएंगे इस वक्त ही उल्टा जब हम बुनते चलेंगे उस वक्त ही हम यहाँ पे फंदे को बढ़ा लेंगे, क्योंकि हमारा यहाँ दस फंदा कम हो रहा है दो सौ फंदा पूरा होने में। हमें यहाँ पे दो सौ फंदा रखना है, तो फंदे को हम किस तरह से बढ़ाएंगे। देखिए यहाँ तक हम उल्टा बुन कर चले आए हैं। अब आप एक रख ले पंद्रह पंद्रह फंदों पर आप एक बढ़ाएंगी फंदा, तो फंदे को देखिए इस तरह बढ़ाएंगे। एक हम बना लिए यहाँ पे, फिर से फंदे को नीचे की ओर करेंगे और एक और बना लेंगे, तो एक से दो हो गया, एक फंदा हो गया। फिर हम एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह के बाद फिर हम एक फंदा बढ़ा लेंगे। देखिए इस तरीके से अब हमारे पास दो फंदा बढ़ गया और हमें आठ बढ़ाना है। तो बीच बीच में अगर आपको लगे कि अभी ज़्यादा इधर बाकी फंदा तो बीस कर लें, फंदे की संख्या यहाँ पे बीस कर लें। इस तरह से करते हुए हम दस फंदा यहाँ बना बढ़ा लेंगे और दोनों तरफ से उल्टा बुनते हुए ये जो आप देख रही हैं उल्टा का लाइन, ये चार लाइन बुनकर हम कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम ये चार लाइन में बनाकर कंप्लीट किए हुए हैं। ये चीज़ चार लाइन में आपको बन गया यहाँ पे एक दो तीन चार। अब हम ये जो आप जाली देख रही हैं ये जाली हम बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले पहला फंदा उतार लेंगे और जो बॉर्डर का फंदा है उसे हम बुन लेंगे।
क्योंकि बॉर्डर हमारा लास्ट तक इसी तरह जाएगा और एक फंदा जो ये सीधा बुन रहे हैं हम, ये सीधा बुन लेंगे। अब फंदे को अपनी ओर करेंगे और यहाँ तक ये जो आप देख रहे हैं बॉर्डर बॉर्डर के पहले जो एक यहाँ जोड़ देख रही है, चोटी देख रही है, यहाँ तक हम इसी तरह बुनेंगे जैसा कि हम अभी आप लोगों को बतलाने जा रहे हैं। फंदे को अपनी ओर कर लिए, दो फंदों का एक करेंगे, यानी कि हम जाली बनाएँगे। देखिए इस तरह से फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे और दो फंदों को एक साथ बुनेंगे एक जाली बनाते हुए। तो इस तरह से हम बुनते हुए इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। बॉर्डर के जगह पे हम बॉर्डर रखेंगे, बॉर्डर के जगह पे हमें कुछ चेंज नहीं करना है। और उल्टा तरफ से जब हम आएंगे तो उल्टा पूरा बुन लेंगे। प्रत्येक बार हमें उल्टा तरफ से उल्टा ही बुनना है। तो ये तो समझ गई आप किस तरह से हम जाली यहाँ पे बुन के कंप्लीट करेंगे। अब देखिए अब आगे हमें क्या करना है। यहाँ पे ये जाली बना लेने के बाद में देखिए ये जाली हम दो बार दो लाइन बनाए हुए हैं। ये जाली दो लाइन जाली बना लेने के बाद में यहाँ पे देखिए एक दो तीन, तीन लाइन हम इसी कलर से बनाए हुए हैं यहाँ पे, ये जो आप देख रही हैं, और एक लाइन हम ब्लैक कलर से बनाए हुए हैं सिलाई से, और एक लाइन ब्लैक कलर से यानी तीन और एक चार, चार लाइन बना लेने के बाद सारे फंदों को हम बंद कर देंगे। बंद हम ढीला ढीला हाथों से करेंगे। इसके बाद हम क्रोशिया से यहाँ पे ये आउटलाइन दिए हुए हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ तक हम बनाकर सबसे पहले कंप्लीट कर लेते हैं। एक दो तीन एक चार, चार लाइन तक दो जाली बना लेने के बाद एक जाली अभी हम बतलाएं आप लोगों को, फिर उल्टा तरफ से पूरा उल्टा बुनेंगे। जब फिर सीधा तरफ आएंगे तो हम फिर से एक लाइन और जाली बुनेंगे, तो ये दो जाली इस तरह से बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए यहाँ तक हम कंप्लीट कर लेते हैं। इस तरह से देखिए ये पोशाक का हम किनारी बना चुके हैं। यहाँ पे पोशाक में डोरी भी डाल चुके हैं। ये पोशाक कंप्लीट हो चुका है और इसके साथ में एक राधा रानी का है और एक कान्हा जी का है। दोनों पोशाक इस तरह से कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए अगले वीडियो में हम टोपी और पटका बनाएंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.